Hello everyone, welcome back to my channel. T T S T T उत्तीर्ण नियोजित शिक्षक संघ गोपगुट की तरफ से माननीय मुख्यमंत्री बिहार सरकार, माननीय उप उप मुख्यमंत्री बिहार सरकार और माननीय शिक्षा मंत्री बिहार सरकार को पत्र लिखा गया है। इसका विषय है बिहार कैबिनेट के द्वारा स्वीकृत नई नियमावली 2023 में पूर्व से कार्यरत स्थानीय निकायों के शिक्षकों की उपेक्षा से आहत शिक्षकों के द्वारा दिनांक 12 चार 2023 को ब्लैक डे मनाते हुए विरोध प्रदर्शन करने के संबंध में। महाशय, उपर्युक्त विषय संदर्भ में अंकित करना है कि बिहार कैबिनेट के द्वारा स्वीकृत बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 में वर्षों से निरंतर बिहार के सरकारी विद्यालय में अपनी सेवा दे रहे तथा स्थानीय निकायों के तहत बहाल प्रारंभिक से उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों की घोर उपेक्षा करते हुए उन्हें नियमावली से अलग थलग रखकर महागठबंधन की सरकार अपने चुनावी वादे के विपरीत अन्यायपूर्ण एवं भेदभावपूर्ण व्यवहार को स्थापित कर रही है, जिससे सेवारत शिक्षकों के अंदर सरकार एवं विभाग के प्रति व्यापक असंतोष उत्पन्न हो चुका है तथा वे सरकार के वादा खिलाफी एवं स्वयं की उपेक्षा से काफ़ी आहत है तथा सरकार के प्रति काफ़ी आक्रोशित हो रहे हैं। स्थानीय निकायों के शिक्षकों के साथ हुए अनदेखी से आहत बिहार के तमाम प्राथमिक से उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में पदस्थापित शिक्षकों के द्वारा दिनांक 12 चार 2023 को ब्लैक डे मनाते हुए जिला मुख्यालय पर प्रतिरोध मार्च निकालकर प्रति जलाकर विरोध प्रकट किया जाएगा। अतः अनुरोध है कि अविलंब नियमावली में आवश्यक संशोधन करते हुए स्थानीय निकायों के शिक्षकों को उसका वाजिब हक प्रदान कर उनके साथ न्यायोचित व्यवस्था स्थापित किया जाए, अन्यथा आने वाले दिनों में बिहार के सभी कोटि के शिक्षक सरकार के अन्यायपूर्ण एवं भेदभावपूर्ण नीतियों के विरुद्ध आंदोलन को बाध्य होंगे। मार्कंडेय पाठक प्रदेश अध्यक्ष है, उनके तरफ से ये पत्र जो है माननीय मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री को लिखा गया है।